Hello and welcome to SMS. तो गाइज रिटेल इन्वेस्टर्स जनरली ऐसे stocks में invest कर बैठते हैं जिनके बारे में हमें फुल इन्फॉर्मेशंस नहीं होती हैं, उनका फ्यूचर नहीं पता होता है और बिना किसी एनालिसिस के ही हम उनको बाय कर बैठते हैं और ऐसे में हमें लॉस होता है और हम मार्केट से लॉस के साथ ही एग्जिट भी कर जाते हैं। वहीं अगर stocks के सेक्टर्स को फिगर आउट करके stocks के पर्टिकुलर सेक्टर में आने वाले फ्यूचर ग्रोथ को एनालाइज करके अगर हम invest करते हैं तो हमें हम एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर की कैटेगरी में आ सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम तीन अलग अलग सेक्टर्स से आठ stocks के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, ऐसे stocks जिनका फ्यूचर ग्रोथ स्कोप बहुत ही अच्छा हो सकता है। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना है और एक एक stock की इंफॉर्मेशन हमें लेनी है और खुद से भी एनालाइज करना है। ऐसा नहीं है कि किसी भी वीडियो को आपने देख लिया और उस पर बिना एनालिसिस किए ही आपने उसके अंदर अपना पैसा डाल दिया और आप लॉस में चले गए। ऐसा नहीं करना है। अपने आप से भी stock के बारे में फुल एनालिसिस हमें जरूर लेना है। ध्यान रहे कि हम जो इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाते हैं वो stocks के पास्ट परफॉर्मेंसेज और रिकॉर्ड्स के हिसाब से और साथ ही साथ हमारा जो पर्सनल एनालिसिस होता है, जो हम एनालाइज करते हैं, अलग अलग जगह से आपके लिए इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करते हैं, उसके हिसाब से हम आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाते हैं। कोई रिकमेंडेशन नहीं है आपके लिए, आप अगर चाहें तो इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। हमारी तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं है कि आपको इसमें पैसा invest करना ही करना है। और अगर आपके इन्वेस्टमेंट में ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। कमेंट सेक्शन में हमें अप्रिशिएशन देना बिल्कुल भी ना भूलें, हमें बहुत ही अच्छा लगेगा अगर आप हमारे एफर्ट्स को अप्रिशिएट करेंगे। और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब चैनल और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले ये इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो सबसे पहला सेक्टर जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं वो है आईटी सेक्टर। आईटी सेक्टर में बहुत ही ज़्यादा गिरावट हमें फिलहाल के टाइम में देखने को मिली है। एक अपॉर्चुनिटी की तरह हम इसे देख सकते हैं। तो सबसे पहला stock जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है Birla soft limited.
Current share price की बात करें तो फिलहाल stock 272 के आसपास ट्रेड कर रहा है। बावन वीक लो की बात करें तो 250 के आसपास रहा है। बावन वीक हाई की बात करें तो चार सौ तीस रुपए के आसपास इसका रहा है। फेस वैल्यू कंपनी की दो है, मार्केट कैपिटलाइजेशन सात हज़ार पाँच सौ दो करोड़ रुपए के आसपास की है। बुक वैल्यू पर share सतहत्तर रुपए के आसपास है। डिविडेंड यील्ड भी कंपनी प्रोवाइड करवाती है one point six five percent के आसपास का। और अगर हम बात करें कि आर ओ ई और आर ओ सी ई की तो R O E eighteen point three percent, R O C E twenty four point nine percent है। बेहतरीन R O E R O C E है इसके। डेप्ट ऑलमोस्ट जीरो है कंपनी का, डेप्ट इक्विटी रेशियो zero point zero five percent के आसपास है। तो अगर हम फुल एनालिसिस के साथ देखते हैं तो stock अंडर वैल्यूड फिलहाल आ रहा है। गुड अपॉर्चुनिटी है stock को बाय करने की। लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके चलना है बेहतर रिजल्ट्स के लिए। शेयर होल्डिंग की अगर बात करें तो forty one point zero eight percent के आसपास प्रमोटर होल्डिंग है, eleven point four seven percent F I I, twenty one point two percent D I I holdings है, twenty six point seventeen percent के आसपास पब्लिक होल्डिंग है और साथ ही साथ zero point zero eight percent others की होल्डिंग भी है। तो थर्टी टू थर्टी थ्री परसेंट के आसपास इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग्स इसके अंदर हैं। गिरावट के बाद भी इतने इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग्स हैं, मतलब इन्हें फ्यूचर ब्राइट नजर आ रहा है इस stock के अंदर। सेकेंड stock जिसके बारे में हम बात करेंगे आईटी सेक्टर से, इन्फोसिस। इन्फोसिस के अगर हम शेयर प्राइस की बात करें तो फिलहाल 1252 के आसपास है।
बावन वीक लो की बात करें तो ग्यारह सौ पिचासी रुपये, बावन वीक हाई की बात करें तो सोलह सौ बहत्तर रुपये के आसपास इसका है। फेस वैल्यू कंपनी की पाँच है, मार्केट कैपिटलाइजेशन पाँच लाख उन्नीस हज़ार सात सौ दस करोड़ रुपए के आसपास की है। डिविडेंड भी कंपनी प्रोवाइड करवा रही है two point seven one percent का। बुक वैल्यू पर शेयर एक सौ अस्सी रुपये के आसपास की है। अगर हम बात करें आर ओ ई और आर ओ सी की तो thirty one point eight percent, forty point seven percent R O C है इसका। अंडर वैल्यूड stock शो कर रहा है, कंसिस्टेंटली डिविडेंड भी प्रोवाइड करवा रहा है और बेहतरीन R O E R O C भी इसके अंदर है। अगर हम शेयर होल्डिंग की बात करें तो 15.14 percent promoter holding, 35.09 percent F I I holding, 33.86 percent D I I holdings, 15.59 percent public holding और 0.32 परसेंट अदर्स की होल्डिंग भी इसके अंदर है। तो लगभग 70 परसेंट के आसपास इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग्स इसके अंदर है। क्लियर हिंट है क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स की तरफ से कि stock बहुत ही स्ट्रांग होने वाला है फ्यूचर के टाइम में। थर्ड शेयर जिसके बारे में हम बात करेंगे आईटी सेक्टर से ही है, happiest minds limited.
Share
Price फिलहाल आठ सौ बाईस रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। बावन वीक लो की बात करें तो सात सौ तिरसठ रुपए के आसपास, बावन वीक हाई की बात करें तो ग्यारह सौ छत्तीस रुपए के आसपास इसका रहा है। फेस वैल्यू दो है। मार्केट कैपिटलाइजेशन अगर देखें तो बारह हज़ार तिरासी करोड़ रुपए के आसपास की है। ये stock भी डिविडेंड प्रोवाइड करवा रहा है 0.46 परसेंट का। बुक वैल्यू पर शेयर 45 रुपीज़ के आसपास की इसकी रही है। बीटा रेट 0.91 परसेंट का है। तो ये stock ओवर वैल्यूड stock है फिलहाल। आर ओ ई आर ओ सी की बात करें तो 80.6 परसेंट लाजवाब आर ओ ई है, 31.2 परसेंट आर ओ सी ई है, प्रॉफिटेबल stock है, बट फिलहाल ओवर वैल्यूड stock है। तो हमें इस stock में बल्क में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए क्योंकि यहाँ इस stock में और भी ज़्यादा गिरावट हमें देखने को मिल सकती है आने वाले टाइम में। बात करें शेयर होल्डिंग की तो 53.24 percent promoter holding, 4.15 percent F I I holding, 1.26 percent D I I holding, 38.84 percent public holding और 2.51 परसेंट की इसके अंदर अदर्स की होल्डिंग भी है। ओनली 5 परसेंट इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग्स इसके अंदर है। तो ये भी इंडिकेट कर रहे हैं कि बल्क में इन्वेस्टमेंट हमें इस stock में अभी नहीं करना चाहिए।
तो ये कुछ बेहतरीन stocks थे आईटी सेक्टर से। नेक्स्ट सेक्टर जो हमने आज चूज किया है वो है ऑटो सेक्टर। ऑटो सेक्टर में भी बहुत ही बड़ा ग्रोथ स्कोप है फ्यूचर में। तो पहला stock जो हमने चूज किया है ऑटो सेक्टर से उसका नाम है एक्साइड इंडस्ट्रीज लिमिटेड। अगर फंडामेंटल्स की बात करें तो एक सौ पचानवे रुपए के आसपास फिलहाल शेयर ट्रेड कर रहा है। बावन वीक लो इसका एक सौ तीस रुपए के आसपास रहा है, बावन वीक हाई एक सौ छियानवे रुपए के आसपास रहा है। फेस वैल्यू कंपनी की वन है। मार्केट कैपिटलाइजेशन 16,647 करोड़ रुपए के आसपास की है। ये कंपनी भी डिविडेंड प्रोवाइड करवा रही है 1.02 परसेंट का। बुक वैल्यू पर शेयर एक सौ चौबीस रुपए के आसपास कंपनी की रही है। हालांकि कैश फ्लो नेगेटिव में है बट नेट प्रॉफिट कंपनी का अच्छा है चार हजार पांच सौ पिचानवे करोड़ रुपए के आसपास का। अंडर वैल्यूड stock शो कर रहा है, करंट प्राइस पे हम इसे बाई कर सकते हैं। शेयर होल्डिंग की अगर बात करते हैं 99% promoter holding, 12.32% FII holding, 18.92% DII holdings, 22.76% public holding और साथ ही साथ 0.01% अदर्स की होल्डिंग भी है। तो इस stock में भी लगभग 30% इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग्स हैं। तो इंस्टीट्यूशंस को भी पता है कि फंडामेंटल्स स्ट्रॉन्ग है कंपनी के और फ्यूचर स्कोप बहुत ही अच्छा है और उन्होंने भी इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है। तो हम भी एटलीस्ट उन्हें कॉपी तो कर ही सकते हैं। कॉपी करना वैसे share market में अच्छा नहीं होता है, हमें अच्छे अच्छे से अपने फुल एनालिसिस के साथ ही अपने पैसे को invest करना चाहिए, बट इंस्टीट्यूशंस को अच्छे से इंफॉर्मेशन होती है stocks के बारे में, तो इन, इस एक पॉइंट को हम कॉपी कर सकते हैं। अगला share जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है M and M, Mahindra and Mahindra.
Share price की बात करें तो बारह सौ छब्बीस रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। बावन वीक लो की बात करें तो आठ सौ तैंतालीस रुपए के आसपास इसका रहा है। बावन वीक हाई तेरह सौ सत्तानवे रुपए के आसपास। फेस वैल्यू कंपनी की पाँच है, मार्केट कैपिटलाइजेशन एक लाख बावन हजार पाँच सौ अड़सठ करोड़ रुपए के आसपास की है। ये कंपनी भी डिविडेंड प्रोवाइड करवा रही है 0.94% का। बुक वैल्यू पर share 455 है। आरओई की बात करें तो 14.2%, आरओसीई 11.3% है।
एक नेगेटिव पॉइंट जो इस stock के बारे में है वो है इसका डेप्ट इक्विटी रेशियो 1.65% के आसपास का है। कंपनी के ऊपर लगभग तिरासी हजार दो सौ तिहत्तर करोड़ रुपए के आसपास का डेप्ट है। नो डाउट एम एंड एम एक जाना माना ब्रांड है, बट डेप्ट को हम नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं। ओनली 4 टू 5% ही अगर हम इसके अंदर फिलहाल एलोकेशन दें तो अच्छा रहेगा हमारे पोर्टफोलियो के लिए, क्योंकि जनरली ऑटो सेक्टर में डेप्ट तो होता ही है, तो वेटेज कम है, बट फिर भी हमें डेप्ट को बिल्कुल इग्नोर नहीं करना चाहिए। सिर्फ 4 टू 5% एलोकेशन ही अपने पोर्टफोलियो में इसे प्रोवाइड करवाएं। पीई रेशियो के हिसाब से अगर देखें तो अंडर वैल्यूड stock आ रहा है, बट पीईजी रेशियो के हिसाब से अभी भी ये ओवर वैल्यूड stock है। फेस वैल्यू के हिसाब से stock स्प्लिट के चांसेस भी हैं। ओवरऑल फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग stock है, लेकिन हमें अभी भी डेप्ट को इग्नोर नहीं करना है। हम शेयर होल्डिंग की बात करें तो 19.37% promoter holding, 39.24% FII holdings, 27.73% DII holdings, 9.81% public holdings है, बहुत ही कम है, 3.85% अदर्स की होल्डिंग भी इसके अंदर है। तो इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग्स नो डाउट इसके अंदर बहुत ही ज्यादा है डेप्ट होने के बाद भी। ऑफ कोर्स उनको भी पता है कंपनी के डेप्ट के बारे में, बट उन्हें ये भी पता है कि कंपनी उस डेप्ट को कैसे यूटिलाइज कर रही है उसे प्रॉफिट में कन्वर्ट करने के लिए। तो हम भी इसके अंदर invest करने का प्लान कर सकते हैं। अगला stock जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है
मदरसन सुमी। stock के प्राइस की बात करें तो सेवेंटी थ्री रुपीज़ के आसपास फिलहाल ट्रेड कर रहा है। अगर बात करें बावन वीक लो की तो सिक्सटी वन रुपए के आसपास, बावन वीक हाई इसका नाइन्टी सेवन रुपीज़ के आसपास रहा है। फेस वैल्यू कंपनी की वन है, मार्केट कैपिटलाइजेशन लगभग पचास हजार करोड़ रुपए के आसपास की है। ये कंपनी भी डिविडेंड प्रोवाइड करवा रही है 0.89% का। बुक वैल्यू पर share 36% की है। अगर हम बात करते हैं आरओई और आरओसीई की तो 50% के आसपास इसकी आरओई है, आरओसीई 59.4% के आसपास है। बेहतरीन आरओई और आरओसीई है।
ओवर वैल्यूड stock है फिर भी ये पी रेशो के हिसाब से, तो करंट प्राइस से और ज़्यादा गिरावट इसके अंदर आ सकती है। थ्री टू फोर परसेंट से ज़्यादा एलोकेशन प्रोवाइड नहीं करवाना है अभी हमें अपने पोर्टफोलियो में इसे। बात करें शेयर होल्डिंग की तो sixty four point seventy seven percent promoter holding, ten point eighty seven percent F I I holdings, fourteen percent के आसपास D I I holdings, nine point five five percent public holding है, कम ही है, zero point zero one percent others की होल्डिंग भी इसके अंदर है। इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग्स की अगर बात करें तो twenty eight to twenty nine percent institutional holdings ये share भी ऑक्यूपाई करता है, मतलब इंस्टीट्यूशंस को इसमें भी अपना प्रॉफिट नजर आ रहा है। एक कॉमन फैक्टर जो आज के सारे स्टॉक्स में है वो है कि all companies are dividend paying और सब में गुड क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स की होल्डिंग्स हैं। अगर हम हैप्पीएस्ट माइंड्स को एक एक्सेप्शन के तौर पे देखें तो उसमें सिर्फ फाइव परसेंट इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग्स हमें देखने को मिली हैं। तो एक good long term investment plan है सारे के सारे स्टॉक्स के अंदर। एक और बात जिसके बारे में आज हम बात करेंगे कि हमने आज जितने भी स्टॉक्स के बारे में बात की है वो सभी स्टॉक्स के हम सिर्फ फंडामेंटल्स को ही डिस्कस कर रहे हैं। तो कंपनी का जो बिजनेस है, बिजनेस पोर्टफोलियो वगैरह है, उसके ऊपर अच्छे से एनालाइज करने का काम आज हम आपको देते हैं। किसी भी stock में invest करने से पहले अच्छे से उस कंपनी का जो बिजनेस पोर्टफोलियो है उसे, उसे एनालाइज करें और ये देखें कि फ्यूचर में आने वाले पंद्रह से बीस साल में उसका स्कोप क्या है। नो डाउट कि आईटी सेक्टर्स के बारे में हमने बात की है, ऑटो सेक्टर के बारे में बात की है, तो फ्यूचर स्कोप तो इनका बहुत ही अच्छा है, लेकिन जिस भी कंपनी में आप invest कर रहे हैं अपने पैसे को, उस कंपनी के बारे में फुल एनालिसिस करना आपके प्रॉफिट को और भी ज़्यादा बढ़ा सकता है। अगला सेक्टर जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं वो है एग्रीकल्चर सेक्टर। बहुत ही बड़ी ग्रोथ का स्कोप है इस सेक्टर में भी, तो ऐसे में एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो इक्विपमेंट्स हैं उनकी कंपनीज का भी ग्रोथ स्कोप साथ ही साथ बहुत ही अच्छा होने वाला है, तो उन पे हम फोकस कर सकते हैं। तो पहला stock एग्रीकल्चर सेक्टर से जो हमने चूज किया है वो है एस्कॉर्ट्स लिमिटेड। कंपनी के शेयर प्राइस की बात करें तो उन्नीस सौ इक्यासी रुपए के आसपास फिलहाल ये ट्रेड कर रहा है। बावन वीक लो इसका तेरह सौ छह रुपए के आसपास रहा है, बावन वीक हाई इसका तेईस सौ अट्ठावन रुपए के आसपास रहा है। फेस वैल्यू कंपनी की दस है, मार्केट कैपिटलाइजेशन छब्बीस हजार एक सौ उनतालीस करोड़ रुपए के आसपास की है। ये कंपनी भी डिविडेंड यील्ड प्रोवाइड करवाती है zero point three five percent का। बुक वैल्यू पर शेयर पाँच सौ पचहत्तर रुपए के आसपास की है कंपनी की। एग्री मशीनरी कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट्स और रेलवे इक्विपमेंट्स के मैन्युफैक्चरिंग के फील्ड में ये कंपनी काम कर रही है। R O E eleven point five percent है, कम है, but R O C E fifteen point eight percent है, बेहतरीन आर ओ सी ई है कंपनी का। नेट कैश फ्लो नेगेटिव में है, minus fourteen point two crore rupees के आसपास का। डेप्ट इक्विटी रेशियो zero point zero one percent है, ना के बराबर है। डेप्ट कंपनी पे फोर्टी एट पॉइंट सेवन करोड़ रुपीज़ का ही है। अगर हम ओवरऑल फंडामेंटल्स देखें तो फिलहाल ओवर वैल्यूड stock की कैटेगरी में ये आ रहा है। लॉन्ग टर्म में इसमें अच्छे रिटर्न्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
हालांकि जो करंट मार्केट सिचुएशन है उसको देखते हुए अगर मार्केट में फिर से करेक्शन आया तो इन सभी स्टॉक्स के अंदर ही हमें गिरावट देखने को मिल सकती है। शेयर होल्डिंग की अगर बात करें तो 72.9% प्रमोटर होल्डिंग, 4.66% एफआईआई होल्डिंग, 8.1% डीआईआई होल्डिंग्स हैं, 12.68% पब्लिक होल्डिंग्स और 1.66% अदर्स होल्डिंग भी इसके अंदर है। तो इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग्स नो डाउट इसके अंदर भी 13% है। गुड ऑप्शन है ये लॉन्ग टर्म के लिए। नेक्स्ट शेयर जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं वो है VST tillers and tractors. Basically नाम के हिसाब से ही ये टिलर्स एंड ट्रैक्टर्स के मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है कंपनी, जो कि एग्रीकल्चर सेक्टर में यूज होते हैं। अगर फंडामेंटल्स की बात करें तो कंपनी का शेयर प्राइस फिलहाल के लिए चौबीस सौ बानवे रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। बावन वीक लो की बात करें तो दो हज़ार सत्ताईस रुपये के आसपास, बावन वीक हाई इसका इकतीस सौ उनतालीस रुपये के आसपास है। फेस वैल्यू कंपनी की 10 है, मार्केट कैपिटलाइजेशन इक्कीस सौ तिरपन करोड़ रुपए की है। डिविडेंड यील्ड कंपनी प्रोवाइड करवा रही है 0.80% का। बुक वैल्यू पर शेयर आठ सौ सड़सठ रुपए के आसपास की कंपनी की है। अगर बात करें R O E R O C E की तो आर ओ ई तेरह पॉइंट नौ percent, R O C E eighteen point seven percent company का है। अच्छे R O E R O C E है, प्रॉफिटेबल कंपनी है। और अगर कैश फ्लो की बात करें तो नेगेटिव में है three point six two crore rupees का। पीईजी रेशो के हिसाब से ओवर वैल्यूड स्टॉक है, लेकिन पीई रेशो के हिसाब से अगर हम देखें तो अंडर वैल्यूड स्टॉक ये आ रहा है। बाइंग बन सकती है बिकॉज ये 52 वीक लो के आसपास ही फिलहाल ये ट्रेड कर रहा है। अगर हम बात करें शेयर होल्डिंग की तो 55.57% के आसपास प्रमोटर होल्डिंग है, 1.26% के आसपास एफआईआई होल्डिंग्स और 19.79% के आसपास डीआईआई होल्डिंग्स है। 23.37% पब्लिक होल्डिंग्स और साथ ही साथ 0.01% अदर्स होल्डिंग भी ये रखता है। तो इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग्स अगर हम देखें तो इसमें भी 21% के आसपास बन रही है। सारे स्टॉक्स में ही इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग्स काफी अच्छी हैं, जो कि एक प्लस पॉइंट है इन सभी shares के लिए और जो शो करता है कि फ्यूचर स्कोप इन सभी स्टॉक्स का बहुत ही अच्छा होने वाला है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं कि वीडियोस आपको कैसी लग रही हैं। Thank you, take care.